लोगसभा चुनाव के दौरान कॉंग्रिस ने राफेल विमान सौदे में भ्रष्टाचार का अरोप लगाते हुए सत्ता धारी बीजेपी पर जमकर हमला बोला था सुप्रीम कोट में जाच की मांग को लेकर दायर याचिका खारिज होने के बाद राहुल गांधी ने चौकिदार चोर है का नारा दे दिया था लोगसभा चुनाव के बाद एक बार फिर राफेल के मुद्धे पर कॉंग्रिस और बीजेपी आमने सामने आ गई हैं राफेल के मुद्धे पर सुप्रीम कोट में दायर पुनरविचार याचिका खारिज होने के बाद अब बीजेपी ने कॉंग्रिस के खिलाफ आक्रमक तेवर अपना लिए हैं बीजेपी राहूल गांधी के किलाफ देश भर में प्रदर्शन कर रही है और बीजेपी कारेकरता देश भर में राहूल गांधी से माफी मांगने की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं पीजेपी की मांग है कि राहूल को देश से माफी मांगनी चाहिए ग्रिह मंत्री अमिच्छाह के अलावा केंद्रिय मंत्री रवी शंकर प्रसाद और राजनात सिंग ने ट्वीट कर कॉंग्रिस पर हमला बोला था